इस वीडियो के दुवारा आप Digital KYC Activation Process समझेंगे. सबसे पहले Idea Smart Retailer App ओपन कीजिए. अब New Subscriber Edition क्लिक कीजिए. यहाँ आप दो अप्शन्स देखेंगे, EKYC और Non-EKYC. Digital Activation के लिए Non-EKYC सी सेलेक्ट कीजिए. अब Connection Type और FRC एंटर कीजिए. इसके बाद Mobile Number और SIM Number टाइप कीजिए. SIM के पर दिये गए QR Code या Bar Code को स्कैन भी कर सकते हैं. अब POI के Complete Details एंटर करने हैं. आर में सेलेक्ट कीजिए. झाल सम्सी एंटर. अब Самед की बादर. आर में सेलेक्ट कीजिए. झाल झाल डीटेल्स एंटर करने पर रेटेलर कंजेंट के लिए रेटेलर के नमबर पर OTP बेजा जाएगा अंट में कस्टमर कंजेंट या कन्फरमेशन के लिए कस्टमर की अल्टरनेट नमबर पर OTP बेजा जाएगा ये OTP एंटर करने पर कस्टमर का नमबर टेली वेरिफिकेशन के लिए अवेलिबल हो जाएगा इस तरह आईडिया स्मार्ट रेटेलर आप के जरिए आप आसानी से डिजिटल KYC अक्टिवेशन कर सकते हैं क्या क्या हूँआ है तो झाल क्या म्स्वेशन करूँ अटर्म किया ये तो